हलो फ्रेल तो कैसे हो आप सब आप सब को मेरे चैनल बर स्वागत है आज मैं बनाने जानी हूं अरवी के पत्तो के सब्जी इसके लिए मैं अरवी को पत्ता ले लिए इसको अच्छी तरह से पानी में धोले लिए इसको अच्छे से दोनों तरफ से धोले ना है यह देखिए स तब पत्तों को मैं अच्छी तरह से धोली हूं तोड़ाए पानी निकल जाए इसके बार तब तक मैं इधर मसाले त्यार कर लेती हूं जीरा कालेमेरी मिर्ची नश्यूर दाल चीमी बड़ी लाइंची दो चार लॉंग यह मसाला त्यार कर रही हूं और राइ के दाने यानि जाओ जाओं ऑ Collins आ यह में डालूगी अब कुछ मसाले मैं पत्ते में डालूँगी इसके लिए मैं अलग पीस रहीं की व स्कूल आ कि को ट्वल झालों फरें पत्ते काले मैं शावी से फिर ले पार लाई ले मंसाल त्यार कर लेती हूं यह मारा मसाला त्यार हो गया यह सर्शो का है बेश्ट चलिए अभी बेशन त्यार करते हैं अभी बेशन ले लिए हैं बेशन इसमें डालेंगे एक चमा छल्दी पॉड़ा थोड़ा समेर्ची कोड़ा थोड़ा गरा मशाला लमाक अर जो मसाले त्यार करके रख रहे हैं हो थोड़ा कर दो सको मिक्स कर लेती हो डालकर मिक्स कर लेती हैं अच्छी नसालत याब होगा है वेसन त्यार हो गया है ज्यादा पतला भी नहीं अजादा ठीक भी नहीं रहना चाहिए है यह अभीच इसको पत्ते पे लगा के त्यार कर लेते हैं यह सब को प्राचापू से हटा दूने है तो अधार को कि सब्सक्राइब ऐसे सब्सक्राइब है जबिए फिर इसके पत्ते को कि दो प्राचाँ यह सके बस्क्ते कर दो वा यह सके बस्क्ते हैं यह वह सक्ते को लगा प्राचापू यह जड़ का इसको ऐसा पूल कर लें ला है इसके धागे से टाइट करके बान लेगे देखिए दोनों को में फोल्ड करके बांद के त्यार कर ली हूं अधर पानी घरब हो रहा है पानी उबल गया है अब पानी उबलने के लिए रख दी थी उबल गया है अभी से मैं केस को डाल दूँए और इसको ढख दूँए अधर करके दस मिर्ट तक पकाना है इसको थोड़ा पलेट लेती हूं इसको निकाल देती हूं थंड़ा होने के बाद इसको कट कर दें इसको थंड़ा हो गया है इस भागे को मैं काट लोती हूं इसको काट के अटा लगा है इसको नहीं हो रहा है की देखरण कैष्षक काका के देखिए थाउनको मैं निकाल लें को धियां से थाउनकाल नहीं तरहें छुटना नई चाहिए जभी थागा शुटना नहीं सबीकी दागा बसक्ट depend तंवी काट कर लेती हूं कराई चुड़ाई गरम हो गया है अविशु में तालों गी तेल इसको प्राई कर लें हो गया है तेल गरम हो गया है अविशु में डालों गी तेल कि अधीर देखिए सवे बड़ी को में तल ली हूं अभी इसमें आला उप्षाइब हो गया है तो कि जाल देखिये सवास ज़ाइब निकाल लेए तो फिर में डाल सकती है तो तेल घरम हो गए है इसमें डालूँगी जीरा इसके बार डालूँगी राई इसाले में तयार करके रखें तो यह है यह राई का है सर्चो का है कि दसके को तो मैं अबया जालूँगी जो खें का खें बालूँगी जातैंचेह सकता को ह benefic हैं तोरा थैस podob है प कर दोで हैं है तोरा वाइंगम के बोटे हुड़ी पारिं डाल के तो अच्छे से भूल जाएगा मसाला इसमे आट पेल डाली है आप कस्म लेडी मेर्च डालना चाहते हैं कलर के लिए तो डाल सकते हैं देखिये मसाला प्राइब हो गया है इसमें सेर्शोर डाली खिला इसके निए थोड़ा पैम लिए अच्छे इसमें डालोंगी पानी इसमें डालोंगी पानी इसमें आपको जितना पानी चाहिए उतने डालों जैसा ग्रेवी रखना है थोड़ा ही कोपते भी पानी को अब जोड करेंगे ले लेंगे अंदर देखिये मैं इतना पानी डाली गूँ दो कटोरी डाली गूँ इससे दो तीन कटोरी डाली गूँ और सुखे का पानी अग्राइब मैं डालूंगी स्वादा नुसाल नमा अब इसको वाल आने तक छोड़ देती हूं वाल आजाएगा कोपते को डाल दूंगे चलिए इसको ठक देती हूं देखिए पानी में वाल आजाएगा अब इसमें मैं कब्ते डाली हूं डाल की इसको दो तीन इनिट पकाना है बस फिर गैस बन काईगा इसमें आप गरम अस्टाला धनिया को डाला चाहते हैं तो डाल सकता है इस चालल के साथ रोटी के साथ दोनों के साथ बेटर सब्सक्राइब देखिए सबड़ी को मैं डाल दी हूं दो तीन मीना धक को पका लेते हैं ड़क करके तो गया है दो तीन मीना तो इसको पल्टी कर लेते हैं पल्टी करके एक नेट और पकाई तो इसके बाद गयस बन देखिए देखिए यह सबजी बिल्कुत तयार है तो गयस बन कर देखिए इसमें आप गरम मसाला डाला चाहते हैं तो डाल सकते हैं मैं गरम शाले को मसाले के साथ ही फिश देखिए अख्का मसाला को चलेए गयस बन हो गया अब कर दो अब कर दो आप चावल के साथ रोटी के साथ खा सकते हैं आप सब को यह वीडियो कैसी लेगी जरूर बताईएगा अब कर दो आप सकते हैं